हलो दोस्तो क्या आपको पता है तिर्वती बाला जी मंदिर में जो मूर्टी स्थापित है वो असली भगवान की मूर्ती है ये मूर्ती कभी किसी ने नहीं बनाई बलकि ये स्वयम प्रकट हुई थी दोस्तों क्या आपको ये पता है कि इस मंदिर में विराजमान विंकेटिसर सौमी जी की मूर्थी पर लगे हुए बाल उनके असली बाल है दोस्तों आपको जानकर ये हैरानी होगी कि ये बाल कभी नहीं उलचते और हमेशा मुलायम रहते हैं दोस्तों आज हम बात करेंगे भारत के ऐसे एक मंदिर के बारे में जहां भगवान स्वेम विराजते हैं और अगर आपने इस मंदिर के वहस्यों के बारे में जान लिया तो आपका दिमाग चक्रा जाएगा तो चलिए जानते हैं इसके बारे में दक्षिन भारत के मंदिर बहुत भव्वय और प्रसिद्ध हैं तिरुपति बालाजी मंदिर सरवादिक प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है ये प्रभू वेंकेटुशर बालाजी का मंदिर है जिने स्री विश्णु भगवान का अवतार माना जाता है ये आंदर प्रदेश के चितूर जिले में हैं ये दक्षिन में इस्तित तालाव तिरुमला के पास बना है इसके चारो और इस्तित पहाडियां से साथ फनों के आधार पर सत्गरी कहलाती है इस मंदिर का इतिहास 25 से सुरू होता है ये मंदिर सभी धर्मों के लिए खुला है भगवान बाला जी की मूर्ती को किसी ने नहीं बनाया बलकि ये मूर्ती यहां स्वेम प्रकट हुई थी बाला जी की मूर्ती पर चोट का निसान है जहां औसदी के रूप में चंदन का जाता है बाला जी भगवान की मूर्ती के सिर्फ पर असली रेस्मी बाल है इसकी खास बात यह है इसमें कभी उल्जने नहीं पड़ती और यह हमेशा साफ दिखाई देते हैं दोस्तों इस मंदिर में केस दान की बहुत पुरानी परंपरा है मनत पूरी होने पर लोग यहां पर केस दान करते हैं इसका एक गहन अर्थ भी है कि बालों के साथ अपने एहंकार घमंड और बुराई को समर्पित कर देना लगबख 20,000 लोग यहां पर रोज केस दान करते हैं मंदिर की प्रतिमा को ध्यान से सुना जाए तो इसके भीतर से समुद्र के लहरों की आवाज बाला जी की मूर्ति हमेशा नम रहती है अब ऐसा क्यों है आज तक किसी को नहीं पता चल पाया मंदिर में रोजाना तीन लाख लड़ू बनते हैं इस मंदिर से करीब 23 किलोमिटर दूर एक गाउं है जहां लोग बहुत फुराने नियमों के हिसाब से रहते हैं उसी गाउं का किसी को पता नहीं है और ना ही किसी बाहरी वेक्ति को वहां जाने की आग्या है भगवान बाला जी के हिर्दय पर मा लक्ष्मी विराजमान रहती है माता यहां पर रहती है यह तब पता चलता है जब हर गुरुवार को बाला जी का पूरा स्रिंगार उतार कर उन्हें सना का लेब हटाया जाता है तो हिद्य पर लगे चंदन में देवी लक्षमी की छवी उभराती है दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि यहां पर गर्व गुरह में एक दीपक बिना घी और तेल के हचारों सालों से जल रहा है अब यह कैसे होता है इसका कारण आज तक नहीं पता चल पाया पचई कपूरं को किसी साधारन प्रतिमा पर लगाने से वो पत्थर धीरे धीरे चटक जाता है लेकिन वेंकेटेसर भगवान का चमतकार ही है पचई कपूरं को वेंकेटेसर प्रतिम पर चढ़ाने पर प्रतिमा पर इसका कोई असर नहीं होता अन्य मंदिरों की तरह यहां पर भी भगवान को रोज तुलती पत्र चढ़ाया जाता है लेकिन उसे भक्तों को प्रसाद के रोप में नहीं दिया जाता पूजा के बाद उस तुलती पत्र को मंदिर परिसर में की जाने वाली हर मनत पूरी होती है मंदिर के मुखे द्वार पर दर्वाजे के दाई और एक चड़ी है इस चड़ी के बारे में कहा जाता है कि बाल्ले अवस्ता में इसी चड़ी से भगवान बाला जी की पिटाई की गई थी इस कारण उनकी ठोड़ी पर चोट लग गई जाता है तकि उनका घाव भर जाए जब आप भगवान बाला जी की गर्वग्रे में जाकर देखेंगे तो अब पाएंगे कि मुरती गर्वग्रे के मध्द्य Infrast के मथित्त है वहीं जब गर्वग्रे के बाहर अगर आप देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि मुर्ती जाता है इस मंदिर की मूर्ती पर जो भी पुस्त माला चड़ाई जाती है उन्हें मूर्ती के पीछे फेक दिया जाता है और इसके पीछे माननेता है कि इसे देखना असुब और पाव है वैसे तो भगवन बाला जी की प्रतिमा एक विशित प्रकार के चिकने पत्थर दे बन जाता है जिसे पुझाडी समय समय वेर पोश्टे रहते हैं दोस्तों क्या आप जानते हैं कि मंदिर दुनिया में सबसे अमीर मंदिरों की गिंती में आता है और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि यहां परविराजी तिरुपति बाला जी गरीब है और कर्ज के तले दबे ह जी हां दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना है ये मंदिर तो अमीर है पर यहां के भगवान गरीब है और इसके पीछे का क्या रहस्ते है और अगर आप इसे जानना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके हमें जरू बताएं साथी चैनल को सब् करेंगे